Bastar talkies में एक बार अगर आपने एक स्टोरी देखी होगी कि एक दिव्यांग बच्ची थी जो अपने पैरों से लिखती थी, जिसका नाम राखी था, और उसके संबंध में हमने पूरी स्टोरी बनाकर आपको bastar talkies में दिखाया था। उस दरमियान एक शख्स की मैंने का मैंने जिक्र किया था और मैंने कहा था कि उस शख्स से आपको कभी मिलाऊंगा। तो आज बहुत जद्दोजहद के बाद, बहुत दिनों के इंतज़ार के बाद आज उनको हम अपने bastar talkies में सामने लेके आए। जिस तरह से बीते दिनों आपने कांकेर में बंसीलाल नेताम जी की कहानी सुनी कि किस तरह से वो समाज के लिए एक अच्छा काम कर रहे हैं, bastar के आदिवासी बच्चों के लिए अच्छा काम कर रहे हैं। आज मैं जिनको आपसे मिलवाऊंगा वो भी मुझे बेहद ज़्यादा प्रभावित करते हैं और यही वजह है कि मुझे काफ़ी पहले से लगा था कि bastar talkies में इनका जिक्र ज़रूर होना चाहिए। बीते दिनों इन्हें छत्तीसगढ़ में जब सोनू सूद आए हुए थे तो उन्होंने भी सम्मानित किया और ये इनके साथ साथ मुझे भी काफ़ी प्रसन्न करने वाला पल था और इनके जानने पहचानने वाले सभी लोगों के लिए। तो उन शख्स से आपकी मुलाकात कराता हूँ। नमस्कार, मैं विकास तिवारी हूँ और आप bastar talkies देख रहे हैं। अब सब चीज़ कहानी शुरू करने से पहले एक ख़ास बात बताऊं कि लगभग हर वीडियो में मेरे साथ एक चीज़ होती है कि मेरे साथ कोई कैमरामैन नहीं होता। तो आज मैं bastar के एक गांव में हूँ, गांव का नाम बोदल है और बोदल में जब उनसे बातचीत करनी थी तो कोई कैमरा चलाने वाला नहीं था। तो यही गांव के एक भैया हैं दादा, उनको हम लोग हाथ पर जोड़े भैया थोड़ा सा कैमरा चला दो, तो वो चला रहे हैं। तो कैमरे की क्वालिटी या चलने में थोड़ा बहुत अगर ऊपर नीचे होगा तो आप थोड़ा सा बर्दाश्त करेंगे, क्योंकि जो कैमरे के पीछे हैं, भैया नाम क्या है आपका?
जयचंद बघेल।
जयचंद बघेल जी हैं। तो जयचंद बघेल जी जो हैं वो कैमरा चलाने में बहुत ज़्यादा निपुण नहीं है, लेकिन हमारे लिए चला रहे हैं। तो जिन शख्स से आपको मुलाकात कराना है कराना है आज मेरे को, ये उनका घर है और ये एक बहुत खूबसूरत शुरुआत इन्होंने bastar में की, जिसको आज जिला प्रशासन ने भी अडॉप्ट कर लिया है और इस पर योजनाएं चलाई जा रही हैं। आपको दिख रहा होगा छोटे-छोटे कमरे हैं और बहुत खूबसूरती से सफ़ेद पेंट, हालांकि बारिश के बाद ये थोड़ा सा रख-रखाव की वजह से इसका रंग उतर ज़रूर गया है, लेकिन ये शुरुआत यहाँ पे bastar में इन्होंने की। अब आप सोच रहे होंगे इतना लंबा ये पूरा माहौल तैयार कर रहा है विकास, बता नहीं रहा है कौन है। तो शख्स हैं शकील रिजवी जी। शकील रिजवी जी की एक और पहचान है, इनको लोग इनके क्षेत्र में जिस इलाके में जूड़ी दादा बोलते हैं और डोकरा भी बोलते हैं। तो कई लोग डोकरा के नाम से संबोधित करते हैं, कई लोग जूड़ी दादा बोलते हैं। तो आज जूड़ी दादा उर्फ डोकरा उर्फ हमारे बड़े भाई उर्फ शकील रिजवी जी bastar talkies में। शकील जी, स्वागत है आपका bastar talkies में।
भैया नमस्ते, धन्यवाद भैया। जी।
जब राखी से मैंने इंटरव्यू किया था जो पैर से लिखती है, जिसको लेकर आप काफ़ी परेशान रहे कि उसको इलाज के लिए कैसे प्रयास किया जाए, तो उस दौरान मैंने आपका जिक्र किया था कि किसी दिन शकील रिजवी जी से मुलाकात करवाऊंगा।
जी।
जयचंद भैया थोड़ा सा पास आ जाएं, हो सकता है लाइट की वजह से। हाँ ठीक है, हम दोनों दिख रहे हैं ना, बस दोनों ही दिखना चाहिए, बाकी फिर देख लेंगे। तो उस समय मैंने आपका जिक्र किया था कि bastar talkies में आपको कभी सामने लाएंगे। तो थोड़ा सा अपने बारे में बताएं, आप कहाँ पैदा हुए, पढ़ाई कहाँ हुई? मैं सुना हूँ कि आप विदेश में भी रहे हैं कुछ समय तक और उसके बाद फिर आप लौटे तो फिर आप यहाँ अंदर गांव में रहने लगे आके। थोड़ी सी कहानी बताएं अपनी।
हाँ, मेरा नाम शकील रिजवी है और मैं कोंडागांव में मेरी पैदाइश हुई, पूरा पढ़ाई लिखाई वहीं पर हुई और बहुत समय तक मैं यूरेका फोर्ब्स है, गोदरेज जैसी कंपनियां हैं, मल्टीनेशनल कंपनीज़ में भी काम किया, मगर मुझे वो संतुष्टि नहीं मिली काम में।
जी। हम्म।
तो मुझे लगा कि वापस अपने घर चलना चाहिए और वहीं कुछ करना चाहिए। तो उसी बीच में जी जी बिल्कुल वही स्थिति हो गई थी।
आप लौट चलने वाली स्थिति। हाँ। हाँ।
तो उस समय मैं साथी संस्था में काम कर रहा था, तो वहाँ एक मेरे को एक जॉब अपॉर्चुनिटी मिली। यहाँ पर एक डेनिश प्रोजेक्ट शुरू हुआ था जो डेनमार्क सरकार के सहयोग से था। तो उस पर मैंने विषय विशेषज्ञ के तौर पे काम किया और मेरा काम था कि समूह का निर्माण। इस इस विषय में मुझे पूरे सातों ज़िलों में घूमना पड़ता था, सुकमा से लेकर यहाँ तक का। तो वो प्रोजेक्ट सात साल चला और वो टोटल प्रोजेक्ट फेल हो गया। इसकी वजह से मैं हो गया बेरोज़गार।
अच्छा।
चूँकि इस एरिया में काफ़ी घूमता था, लोग लोगों से पहचान अच्छी थी, तो यहाँ के कुछ ग्रामीणों ने बोला कि सर आप यहीं रह लीजिए और यहीं कुछ करिए आप। तो छोटे कवाली में मैं एक खगेश्वर सेठिया जी हैं, उन, उन्होंने मुझे अपने यहाँ जगह दी और मैंने बकरी पालन से अपने काम की शुरुआत की। चूँकि डेनिश प्रोजेक्ट में था तो पशुपालन से संबंधित काम मैं जानता था, तो मैंने वैक्सीनेशन शुरू किया, ट्रीटमेंट शुरू किया, तो वहाँ से चार पैसे मुझे मिल जाते थे। बकरी पालन शुरू किया, मगर मेरी बदनसीबी थी कि पूरी बकरियाँ मेरी बीमारी से मर गई।
ओ।
तो मैं बड़ा हैरान परेशान रहा, मुझे समझ में नहीं आया कि आखिर करना क्या है। तो एक दिन शुक्रवार के दिन नानगुर का बाज़ार होता है, तो वहाँ पर कुछ विदेशी पर्यटक दिखे। तो मैंने यूजुअली जाके मेरी इच्छा रहती थी कि भाई उनसे चर्चा करूँ। चर्चा की तो वो जर्मनी के थे, तो उनको बोला कि भाई आप कहाँ रुके हैं? तो बोले यहाँ तो रुकने की कोई व्यवस्था है नहीं, हमको जगदलपुर से ही आना जाना करता है पड़ता है। तो मैंने उनको ऑफ़र किया, आइए मेरे घर में जगह है, मैं देता हूँ आपको। तो वो यहाँ रहे, यहाँ के आसपास की चीज़ों को देखा और काफ़ी पसंद आया। तो आखिरी में उन्होंने यही मुझे सजेशंस दिए कि भाई आप इस तरह की व्यवस्था क्यों नहीं शुरू करते कि भाई जो मेहमान आते हैं, चाहे विदेशी हों देसी हों, उनको अपने घर में रुकाइए और नॉमिनल चार्जेस उनसे करिए। तो ये 2006 की बात थी। तब से मैंने इस धंधे पे ही अपना पूरा फोकस किया और धीरे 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 और भी लोगों को जोड़ता गया। और अभी उसके बाद अमित कटारिया साहब जो कलेक्टर थे, उन्होंने इस चीज़ को समझा और उसके बाद रजत बंसल जी ने तो पूरा bastar में homestay को इतना प्रचारित प्रसारित किया कि अभी लगभग ज़िला प्रशासन की तरफ से बत्तीस homestay यहाँ पर संचालित हैं bastar के अंदर में।
bastar में।
और यानी स्पेशली जगदलपुर ब्लॉक की बात कर रहा हूँ, बाकी ब्लॉक में भी और भी इसके लिए प्रयास चल रहे हैं, बाकी ज़िलों में भी प्रयास चल रहे हैं इसके लिए। तो सबसे बड़ा फ़ायदा यहाँ पर ये हुआ कि भाई मेरी रोज़ी रोटी तो चली चली, फिर क्या होता था कि ये काम अकेला का नहीं होता, इसमें गाइड की ज़रूरत पड़ती है, खाना बनाने वालों की ज़रूरत पड़ती है, साफ़ सफाई वालों की ज़रूरत पड़ती है। जब हम मेहमानों को अलग अलग जगहों पे ले जाते हैं तो जैसा यहाँ के सिरहा गुनिया हैं, यहाँ के लोकल जो कारीगर हैं, यहाँ के जो बुनकर हैं, यहाँ के जो बांस का काम करने वाले हैं, तो हम उनके तरफ भी ले जाते हैं, तो जो पर्यटक हैं उनके सामान को भी ख़रीदते हैं। तो ओवरऑल यहाँ पर उनको भी एक बाज़ार मिल जाता।
उनको एक बाजार मिल जाता है घर पे ही।
हम ये नहीं बोलते कि भाई हमारी वजह से उनकी ज़िंदगी चल रही है, मगर कहीं ना कहीं हम उनको इनडायरेक्टली सपोर्ट करते हैं इस चीज़ में।
हम्म। अच्छा।
तो यहाँ पर भी मेरे पास पाँच छः गाइड्स हैं जो रेगुलर बेसिस पे काम कर रहे हैं यहाँ पर।
तो bastar के लोकल आदिवासी लोग।
हाँ, bastar के लोकल आदिवासी हैं और अब हम वो डिवीज़न मैं नहीं करना चाहता इसमें कि वो आदिवासी हैं या गैर आदिवासी हैं।
हम्म हम्म।
स्थानीय जो युवा हैं, स्थानीय युवा है, जैसा आप यहाँ पर एक गाड़ी देख रहे हैं, यहाँ पर एक गाड़ी खड़ी हुई है बलेरो, तो ये गुड़िया पदर की जो eco tourism कमेटी है उनके एक सदस्य की गाड़ी है।
हाँ, जो स्थानीय।
तो उन्होंने मुझे ये बोल के दिया ये गाड़ी को कि सर आपके यहाँ जो मेहमान आते हैं इसमें आप घुमाइए और उसका पैसा मुझे दीजिए। तो इनडायरेक्टली उनको भी बेनिफिट हो रहा है।
हाँ।
कई tourist ऐसे होते हैं जिनको मोटरसाइकिल में घूमना है, तो हम स्थानीय युवाओं से उनकी मोटरसाइकिल मांग लेते हैं, उनको किराया देते हैं सात सौ रुपया एक दिन का, और फ्यूल जो है वो खुद मेहमान भराता है उसमें, तो सात सौ रुपये उसको बैठे बैठे आ रहा है।
अच्छा अच्छा। हाँ हाँ हाँ। हम्म।
बहुत सारे ऐसे ये जगरा भाई हैं जयचंद जो बोल रहे हैं, इनका घर ठीक मेरे घर के सामने में।
हम्म।
कई युवा जो tourist आते हैं वो बोलते हैं कि भाई स्थानीय भोजन चाहिए हमको,
हाँ, जो bastar के आदिवासी लोकल खाते हैं।
लोकल जो खाते हैं, जैसा मंडिया पेज है, चाउर भाजा है या चापड़ा चटनी है, इस तरह की चीज़ें, बहुत सारे कंद मूल हैं जो शहरों में देखने को नहीं आते, तो इन लोग के यहाँ ही वो मेहमान नवाजी उनकी की जाती है और वो पूरे पैसे इस परिवार को जाते हैं।
अच्छा। जाते हैं।
तो हर जगह हम जाते हैं तो हम लोगों को हमने नियत करके रखा है कि भाई खाने का व्यवस्था ये करेगा, घुमाने की व्यवस्था ये करेगा, या
मतलब सभी को एक छोटा छोटा रोजगार के तौर पर।
रोज़गार रोज़गार उनको मिल रहा है।
हम्म हम्म हम्म। करते क्या हैं आप इतने पैसों का कमा के? मतलब आ, मेरी जो जानकारी है इसमें तो पैसे आपके बच्चे हैं नहीं, शादी आपने की नहीं है, तो पैसों का क्या खर्च करते हैं, उपयोग क्या करते हैं?
जी। जी। तो
ये बहुत महत्वपूर्ण है, मुझे पता है, लेकिन मैं चाहता हूँ मेरे दर्शक जाने क्यों मैं आपसे बात कर रहा हूँ।
बिल्कुल बिल्कुल। नहीं, बिल्कुल बिल्कुल। इसके पीछे भी एक कहानी है कि जब शुरुआती दौर पे जब मैं मेहमानों को लेके गांव-गांव जाता था तो बच्चे यहाँ के जो ग्रामीण अंचल के बच्चे हैं काफ़ी कमज़ोर और महिलाएं भी काफ़ी एनीमिक हैं, यानी खून की एनीमिया की बीमारी होती है और बच्चे कुपोषित बच्चे हैं। हर आंगनबाड़ी में आपको पाँच छः बच्चे ऐसे मिल जाते हैं जो कुपोषित होते हैं, या कई जगह ऐसी है जहाँ पर एम्बुलेंस नहीं जा सकती। तो जो हम इसमें से कमाते हैं उसका ज़्यादातर पैसा हम कुपोषित बच्चों के लिए करते हैं और साथ में जो हमको पैसे की कमी पड़ती है तो शहर में जो गणमान्य नागरिक हैं, बहुत सारे लोगों में यानी बता नहीं सकता, डेढ़ सौ, दो सौ ऐसे लोग हैं जो शहर से जो मुझे दलिया, दूध और इस तरह की चीज़ों को मुहैया करवाते हैं ताकि हम इन बच्चों के बीच में उनको बांट सकें। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो मेडिसिन हमको देते हैं, मेडिसिन देते हैं। कई सारे ऐसे लोग हैं जो कंबल है, चादर है, कपड़े हैं, जूते हैं, चप्पल है, यानी हर तरीके से जिसकी जितनी क्षमता है वो मेरे मदद करता है। और जो हम मेरे पास जो पैसे थे वो पैसे भी इसी में ही लगते हैं।
अच्छा।
कभी कहीं डिलीवरी हो रही है, एंबुलेंस नहीं पहुंच पाई, जैसा गुरु गुठानकर का एक गांव है या गुड़िया पदर का एक गांव है, तो वहाँ से अगर वो डायल करते हैं एंबुलेंस को तो वो उड़ीसा का नंबर लगता है, वो यहाँ के कवरेज में नहीं आता, तो एंबुलेंस की फैसिलिटी उनको नहीं मिल पाती है।
अच्छा। अच्छा, ये भी समस्या है।
ये भी एक अलग तरह की समस्या है इसमें। तो वो मेरे को सीधा फ़ोन करते हैं कि सर गाड़ी की व्यवस्था कर दीजिए, तो मुझे गाड़ी तो किराए से ही लेके जाना है, तो उसका पैसा कौन भरेगा?
हम्म।
तो ये जो कमाई है इसमें ज़्यादातर पैसे इस तरह के कामों में ही हम लोग उपयोग में लाते हैं।
खर्च करते हैं। कितना संतुष्ट पाते हैं आप शकील जी अपने आप को? मतलब कितना, मतलब क्या कभी ऐसा सोचे थे क्या बचपन में भी कि मैं बड़ा होऊंगा तो इस तरह के काम करूंगा कि बच्चों के लिए, जो महिलाएं हैं उसके लिए करूंगा?
नहीं नहीं, काम से तो देखिए संतुष्टि इसलिए नहीं मिलती कि हर बार हम जब गांव में जाते हैं तो रोज़ एक नई समस्या हमको देखने को मिलती है।
हम्म।
तो ऐसा लगता है कि नहीं, मुझे ये काम बहुत पहले शुरू करना था।
हम्म।
अब उम्र के इस पड़ाव में हूँ, छप्पनवा साल मुझे लग चुका है और मेरे को लगता है कि मेरे पास काम बहुत ज़्यादा है और समय बहुत कम है।
हम्म।
तो संतुष्टि तो बिल्कुल नहीं है, नहीं है।
समय का तो पता ही नहीं है कि कल है कि नहीं है। हम्म।
तो बस इसी चीज़ की तकलीफ़ रहती है कि ये काम अगर मैं समझदारी से या उस टाइम कोई ऐसी चीज़ मेरे साथ घट जाती और वो काम मैं पहले शुरू करता तो आज स्थिति और कुछ होती।
मैं आपको काफ़ी लंबे समय से जान रहा हूँ और एक लंबा अध्ययन आपके ऊपर शोध किया है मैंने। शोध हालांकि इसमें कुछ लिखित नहीं है, लेकिन मैंने देखा है व्यवहारिक तौर पर भी जो शोध किया तो मैं देखा हूँ कि गांव में आपको बड़ा सम्मान मिला है।
जी जी।
हम लोग मतलब सम्मान तो हर किसी का होता है, प्यार बहुत मिलता है।
जी।
आ, तो ये उसी का ही रिस्पॉन्स है जो आप करते हैं।
अब मैं तो उनको अपना परिवार का ही एक सदस्य मानता हूँ।
हाँ हाँ।
मेरे लिए
शकील जी का खासियत है कि ये जिस गांव में रहते हैं या जहाँ रहते हैं, जहाँ भी रहें, इनके एक घर नहीं है। <laughs> इस इलाके में कई गांव में कई घर हैं इनके और कहीं भी खाना ये खा लेते हैं। किसी के यहाँ बोल देते हैं बड़े हक से, जैसे घर का छोटा बेटा बोलता है ना कि मैं ये खाऊंगा तो ये बता देते हैं आज मैं तुम्हारे यहाँ खाऊंगा, तो फिर आपके यहाँ खाना बनता है।
तो कई लोग कई लोग इसके बारे में मुझे सवाल भी करते हैं ना कि भाई आपके पास तो पैसे नहीं है, अपने बुढ़ापे में आप कैसा करोगे?
हाँ।
तो मैं ये बोलता हूँ कि हर गांव में अगर मैं पाँच पाँच घर में भी खाना शुरू करूँ
हाँ, तो ज़िंदगी भर नहीं खा पाऊंगा।
तो मुझे उस चीज़ की तो चिंता नहीं है।
<laughs> चिंता नहीं।
भगवान ने इतना कुछ सम्मान दे दिया है इनके माध्यम से कि मुझे उसकी पैसे की तो चिंता कभी रही नहीं।
हाँ। पैसे की चिंता नहीं है। आप तस्वीरों में देखेंगे, हालांकि शकील जी जो है इस बात से थोड़े से नाराज़ थे, ये नहीं चाहते कि आ, इस चीज़ की एडवर्टाइजमेंट की जाए कि ये बच्चों को आ, दूध दे रहे हैं या क्या किस तरह से लोगों की मदद कर रहे हैं, लेकिन काफ़ी जद्दोजहद से मैंने काफ़ी निवेदन किया, तब ये तस्वीरें मुझे मिली हैं जो आप अभी देख रहे हैं कि किस तरह से ये गांव के बच्चों को दूध पहुंचाते हैं। और इनके साथ जब एक छोटी सी मुहिम इन्होंने शुरू की तो आज सौ डेढ़ सौ लोग और भी जुड़ चुके हैं जो मदद करते हैं। और शकील जी को इसलिए मैंने चाहा था कि bastar talkies में दिखाऊं, क्योंकि मैं चाहता हूं कि ऐसे लोगों को सामने लाया जाए जो लोग समाज के लिए बिना किसी स्वार्थ के काम कर रहे हैं। शकील जी, ये बताएं कि गांव की स्थिति क्या है? आप पूरे गांव में घूमते हैं, इसमें कुछ इलाके नक्सल प्रभावित भी हैं, कुछ इलाके नक्सल प्रभावित नहीं हैं, कुछ नक्सलियों से मुक्त हो चुके हैं।
जी। बिल्कुल। जी।
सरकार किस तरह से काम कर रही है? विकास पे बात नहीं करूंगा, मतलब सड़क बना लिए तो मैं नहीं मानता कि सिर्फ सड़क बना देना बहुत बड़ा काम आपने किया।
जी। जी।
ये जो छोटे बच्चे हैं, जैसे कुपोषण के लिए या महिलाओं के लिए जो बेसिक चीज़ें हैं, उस पर सरकार क्या वाकई बहुत अच्छे से काम कर पा रही है ज़मीन पर?
जी। देखिए, चूँकि कुपोषण पे मैं काफ़ी लंबे अरसे से काम कर रहा हूँ, तो मुझे जहाँ तक लगता है कि भाई सरकार समस्याओं को जिस तरीके से देखती है और हम जिस तरीके से समस्याओं को देखते हैं, उसमें काफ़ी भिन्नता है, काफ़ी अंतर है। जैसा कुपोषित बच्चों के लिए आंगनबाड़ी के माध्यम से दलिया का वितरण किया जाता है, तो जो बच्चा कुपोषित होता है मात्र उसी बच्चे के लिए चार पैकेट छः पैकेट जो भी दलिया आता है उसको ही मात्र दिया जाता है। अब चूंकि उसके परिवार में और भी उस एज ग्रुप के बच्चे हैं, तो माँ तो दलिया जो बनाएगी वो सबके लिए बनाएगी और सबको खिलाएगी, सब बच्चे बराबर हैं।
हाँ, सबको बनाएगी वो थोड़ी, हाँ उसके लिए सब बच्चे हैं,
तो क्या हो रहा है कि जो जो बच्चा कुपोषित है और जितनी मात्रा उसको दी जानी चाहिए उतनी मात्रा उसको मिल नहीं पाती है, वो बढ़ जा रहा है बाकी बच्चों में।
वो बढ़ जा रहा है। हम्म।
तो इसी तरीके से बाकी समस्याओं को भी आप देखेंगे तो बिल्कुल मिलती जुलती है कि भाई रोड तो बन गई है, मगर कहीं कवरेज की वजह से वो एम्बुलेंस नहीं पहुंच पा रही है।
एक बहुत अलग तरह की समस्या आपने बताई कि आप फ़ोन लगाएंगे, फ़ोन लग जाएगा उड़ीसा में, नंबर 112 या 108 में ही लगेगा, 108 में तो उड़ीसा लग गया तो उड़ीसा से एम्बुलेंस आएगी नहीं, तो मतलब उन तक एम्बुलेंस पहुंचेगी नहीं।
उड़ीसा। बिल्कुल। आएगी नहीं, क्योंकि पहुंचती नहीं है। तो जैसे ही आप उड़ीसा बॉर्डर वाले में गोरू गोठान है या कालागुड़ा वाला एरिया है, सब इसी समस्या को वो फेस कर रहे हैं वहाँ पर।
अच्छा, तो उन सब के लिए एम्बुलेंस का जो टावर आप ही हैं, आपको फ़ोन करते हैं।
अब इनडायरेक्टली <laughs> यही बोल सकते हैं।
हाँ, मतलब भाई जिसको जहाँ उम्मीद दिखेगी वहीं वो पहुँचेगा, तो ये बात।
निश्चित तौर पे।
अच्छा शकील जी, यहाँ अगर मान लीजिए ये जो आपका homestay है, तो यहाँ अगर कोई आता है पर्यटक तो कितना चार्ज लेते हैं आप उससे?
जी। हम लोग यहाँ पर जो खाली रुकने का है उसका सात सौ रुपये प्रतिदिन प्रति व्यक्ति लेते हैं। खाने का लेते हैं हम लोग छः सौ सात सौ रुपया। वो अलग अलग डिमांड है कि कोई नॉन वेजिटेरियन डिमांड करता है, कोई वेजिटेरियन फूड है, तो उसके हिसाब से वो दिया है। गाइड जो हमारे स्थानीय युवा हमारे साथ जुड़ के काम करते हैं उनको एक हज़ार रुपये से डेढ़ हज़ार रुपये प्रतिदिन प्राप्त होता है। जो मोटरसाइकिल हम लोग हायर करते हैं उसका सात सौ रुपया है। और कई लोग अपनी कार से आते हैं तो सिर्फ गाइड, खाना और रुकने की व्यवस्था वो चाहते हैं।
क्या क्या दिखाते हैं आप?
हम सबसे पहले तो यहाँ के जो स्थानीय बाज़ार हैं, जहाँ पर धुरवा, भतरा, गोंड और अलग अलग कम्युनिटी के लोग दिख जाते हैं, तो सबसे पहले जो पर्यटक आते हैं उनकी रुचि bastar की संस्कृति को लेके है कि धीरे धीरे संस्कृति यहाँ की ख़त्म हो रही है और वो चाहते हैं कि भाई हमारे जो पूर्वज थे वो किस तरीके से रहते थे, शायद वो अपने पास्ट को देखना को करने की कोशिश करते हैं कि भाई कैसा उनका जीवन रहा होगा, कितनी कठिनाइयाँ उनको फेस करनी पड़ती रही होंगी, मोबाइल नहीं है, सुविधाएँ नहीं हैं और कष्टमय जीवन है।
हम्म। उसे को रिलेट करने की कोशिश करते हैं। उनके हिसाब से।
उनके हिसाब से बिल्कुल।
हालाँकि ये हैप्पी इंडेक्स के वो हैं। हाँ, मैं हैप्पी इंडेक्स जब से सुना हूँ हर जगह ढूंढता रहता हूँ उसको।
और बस्तरिया को समस्या समस्या नहीं दिखती कभी।
हाँ, जो प्राप्त है पर्याप्त है।
पर्याप्त है, वो उसमें संतुष्ट है और वो आगे की सोचता भी नहीं।
हाँ। हम्म।
और हम ही उनको ज़बरदस्ती, आप गरीब हैं, आप कुपोषित हैं, आप जो भी हैं, यानी कुपोषण की भी जो समस्या है उनके लिए वो समस्या नहीं है।
हाँ। हाँ।
उनको लगता है कि बच्चे ऐसे ही हैं, कमज़ोर हैं ना, इवन कमज़ोर भी नहीं बोलते, वो बच्चा है,
नेचुरल है। हाँ, हाँ, ऐसे ही है, कमज़ोर। हाँ, बच्चा है, उसके लिए कमज़ोर नहीं है, बच्चा है।
नहीं है। और इसकी वजह से स्वास्थ्य विभाग या महिला बाल विकास को इतनी तकलीफ़ों का सामना करना पड़ता है कि अगर वो सुविधाएँ देना, जागरूकता की कमी है,
मतलब जागरूकता की कमी बोलते हैं जो, हाँ, पढ़े लिखे लोगों का जो शब्द है कि जागरूकता की कमी।
की कमी है, जिसकी वजह से वो उन योजनाओं का, उन चीज़ों का फ़ायदा नहीं उठा पाते हैं।
हम्म, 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 ये है। तो खैर शकील जी का homestay आपको दिखाता हूँ। असल में शकील जी जो हैं bastar के पहले वो सदस्य हैं या व्यक्ति हैं जिन्होंने homestay की शुरुआत की थी। homestay इन्होंने सबसे पहले इसी गांव के आसपास एक घर है, एक आदिवासी का घर था, उसके एक घर के कमरे को बिल्कुल जिस तरह से bastar का आदिवासी रहता है उसी तरह से गोबर से और लाल मिट्टी से पोतवा के साफ़ सुथरा रखा। उसमें चटाई थी नीचे बैठने और सोने के लिए, और खाने के लिए bastar के आदिवासियों के घर का बना हुआ जो देसी व्यंजन होता है जिसमें आमट, पेच, चापड़ा चटनी और तमाम तरह की चीज़ें उनका उसमें समावेश किया गया, वही खिलाया जाता था और मेहमान चाहे विदेश के हों या कहीं भी। आगे चल के जब सरकार ने homestay को अपने उसमें लिया और मदद करना शुरू किया तो आज शकील रिजवी जी का बोदल में ये homestay है और इनके और भी अलग-अलग साथी अलग-अलग स्थानों पे homestay चला रहे हैं ना शकील जी? चला रहे हैं। तो ये भैया आप थोड़ा सा दूर चले जाएं तो homestay को हम लोग बहुत खूबसूरती से दिखाएं। आप उधर आ जाएं जगत भैया। तो ये आप देखें, ये homestay के लिए बनाया गया कमरा है और अगर आपको लगे कि कैसे यहाँ रहा जा सकता है तो मैं आपको अंदर से दिखाता हूँ। मिट्टी का बिल्कुल एकदम ठेठ देसी अंदाज का घर है। मिट्टी का बना, दीवारों से बनी, ये पत्थर से बनी दीवारें हैं और मिट्टी से इसकी छपाई हुई है। अंदर की व्यवस्था दिखाता हूँ। अंदर अगर आप आएंगे तो यहाँ आपको शानदार डबल बेड का पलंग, एक अच्छी क्वालिटी का कंबल, चद्दर, तकिया, सारी चीज़ें उपलब्ध। अब आप सोचेंगे कि भाई गांव में हम आ तो जाएंगे, लेकिन यार फ्रेश होने कहाँ जाएंगे, नहाएंगे कहाँ, हमको तो कमोड वाला ही चाहिए। वो सब रहता है ना शहरिया लोग का चोचला। हाँ चोचला मतलब अपन तो हर जगह एडजस्ट कर लेते हैं। तो कई लोग का रहता है हमको कमोड ही चाहिए भैया, गीजर भी चाहिए, पानी तो गर्म ही चाहिए। तो सबको पता है कि आप सो कहीं भी लें, नहाने धोने के लिए व्यवस्था अच्छी चाहिए। तो नहाने धोने के लिए आपको दिखाता हूँ। यहाँ रहने के लिए कमरा कच्चा है, ऊपर पत्थर से छाया गया है, खपरा पत्थर जो गांव के देसी अंदाज में, और एकदम आपको फील होगा कि आप bastar के किसी ठेठ गांव में आदिवासी के घर पे रुके हुए हैं। लेकिन अगर आप यहाँ के बाथरूम में आ जाएंगे तो बिल्कुल हाईटेक, ये आप दिखाएं, हाँ बस यहीं से। बाथरूम इतना अच्छा भी नहीं होता कि उसको बहुत करीब से दिखाया जाए। तो ये एकदम ठेठ, वो आप देखें गीजर लगा हुआ है, शावर लगने ही वाला है, नल है, दो नल है जिसमें ठंडा गर्म दोनों पानी आता है, कमोड सीट है, वॉश बेसिन है, सारी चीज़ें हैं, हैंड वॉश है। तो बिल्कुल हाईटेक तरीके से यहाँ पे बाथरूम है और पीने के लिए शानदार पानी का ये जार, कांच के गिलास, सारी व्यवस्थाएं। आप यहाँ पे आराम से रह सकते हैं। और बाहर का नज़ारा, जब आप यहाँ से निकलेंगे, ये बाहर सोफे लगे हुए हैं, आप शानदार यहाँ पे बैठें और बिल्कुल एकदम गांव के बीच में उधर खेती हो रही है, सब्जियां लगी हुई हैं। शकील जी की ये मंशा है कि यहाँ पे हमेशा साल भर कुछ ना कुछ सब्जियां लगी रहें, जिससे कि जब पर्यटक आएँ तो उन्हें चारों ओर हरा भरा नज़र आए। और वैसे भी जब आप गांव के बीच में रहेंगे तो आपको सब चीज़ हरा भरा ही नज़र आएगा।
और रानू भाई, आपको ये भी बताते चलूँ कि ये जो सब्जियां हैं ये ऑर्गेनिक हैं, सिर्फ गोबर खाद का ही इसमें हम लोग प्रयोग करते हैं और कुछ नहीं, बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं।
और जी हाँ, अच्छा, और कुछ नहीं, कोई यूरिया वूरिया कुछ नहीं। तो कोई पर्यटक आए और खाना चाहे तो उसको उपलब्ध।
हाँ, उसके लिए हम किचन भी बना के रखें कि भाई वो खुद सब्जी तोड़े और वो बनाए। और उस और उसके लिए भी हम उसको, हाँ, वो जो वो जो ताला लगा हुआ रूम है, अभी चूँकि अभी गेस्ट नहीं है इसलिए आ, हम लोग वो नहीं किए हैं इसको।
अच्छा, किचन कहाँ है? देखूँ, हाँ आइए किचन दिखाइए। अच्छा, वो ताला लगा हुआ है क्या किचन में? हाँ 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 हाँ, अच्छा,
तो यहाँ पर हमने किचन रखा हुआ है और पर्यटक को इतनी सुविधा देते हैं कि भाई अगर स्वेच्छा से अगर वो स्वेच्छा से अगर वो करना चाहे तो उस चीज़ को वो कर सकता है, खाना बना के खा सकता है।
हाँ, आइए, हाँ पास से देखते हैं। हाँ, मतलब पर्यटक चाहे तो खुद बना के खा सकता है।
बिल्कुल, वो सुविधाएं वो सुविधाएं भी हमने दिए हैं हुए हैं।
अरे वाह, ये ये शानदार चीज़ थी।
तो ये किचन है मेरा।
इसका चाबी नहीं है क्या अभी?
हाँ, चाबी है, मैं दिखाता हूँ।
चाबी लाइए तो, मतलब ये भी शानदार व्यवस्था है। थोड़ा सा वीडियो लंबा ज़रूर चले जाएगा, लेकिन इसको ज़रूर दिखाऊंगा मैं। तब तक मैं आपको दिखाऊं कि आसपास का माहौल कैसा है। ये बिल्कुल एकदम गांव के बीच में आप, और एकदम नेचुरल गांव। यहाँ पे आपको कच्चे मकान और यहाँ के एकदम खूबसूरत लोग, जो निश्चल लोग हैं, वो चारों तरफ रहेंगे। सुरक्षित हैं आप क्योंकि इनके बीच में है। ऐसा नहीं है कि यहाँ गांव के बीच आपको कोई दूसरी घटना हो जाए या कुछ भी, या लूटपाट हो जाए, ऐसी कोई घटना नहीं होगी। और साथ ही साथ चारों तरफ सब्जियां लगी हैं, पेड़ हैं। शकील भैया बता रहे थे कि गर्मियों के समय में केवल पंखा ही है, लेकिन जब आप खिड़की खोल देंगे तो आपको लगेगा पंखा भी बंद कर देना चाहिए। तो इस तरह से, और एक नई चीज़ ये पता चली मुझे कि जो मुझे पहले नहीं पता थी, कि यहाँ पे किचन की भी व्यवस्था है कि अगर पर्यटक चाहें तो वो अपना खाना खुद बनाकर अपने तरीके से, जो उनको पसंद हो, जैसा उनको पसंद हो, शाकाहारी या मांसाहारी, आप बनाकर खा सकते हैं, ऑर्गेनिक सब्जियां ताज़ा ले सकते हैं। तो शकील भैया किचन का दरवाज़ा खोलने के लिए चाबी लेने गए। भैया चाबी मिला?
अच्छा, तो कुछ साजो सामान वहाँ का आप ला रहे हैं क्या? ठीक है। तो ये जो है, जब पर्यटक चाहे कि उसको खुद बनाकर खाना है तो एक कमरे में ये व्यवस्था भी इन्होंने की है। हालांकि ये जो गैस चूल्हा है वो दूसरे कमरे में है, आ, क्योंकि किचन को एक स्थान पर शिफ्ट किया जा रहा है। बाकी पूरी तरह से बर्तन और सामग्री। अच्छा भैया, खाने की सामग्रियाँ कैसे लाएंगे? वो आप ला के देंगे?
हाँ, हम पूरी व्यवस्था कर देते हैं। हालांकि हमारे स्टॉक में जितने भी लोकल जो दाल हैं, चावल है, सब व्यवस्था रखती है।
हाँ हाँ।
हरी सब्जियां हम फ़ौरन गांव से ही परचेज़ करके उनको दे देते हैं।
और अगर मान लीजिए हम जो उगाए हैं उसमें से, ठीक है,
हाँ, उसमें उसमें से भी वो ले सकते हैं, उस ग्रामीण को भी मदद हो जाती है।
उस ग्रामीण को मदद हो जाती। तो ये homestay है, ये शकील रिजवी जी हैं। homestay तो इनका एक काम का पार्ट है। मुख्यतः हमारे इस कहानी के मुख्य किरदार शकील रिजवी हैं। कई लोग ज़िंदगी में जीने के लिए काम करते हैं और कई लोग काम इसलिए करते हैं कि दूसरे लोग को जीवित रख सकें। कुछ लोग मानवता को जीवित रखने के लिए काम करते हैं। तो ऐसे मानवता को जीवित रखने वाले लोगों को bastar talkies में आने का पूरा हक है और मैं ये जिम्मेदारी निभा रहा हूँ कि उन्हें ढूंढ ढूंढ कर bastar talkies के माध्यम से आप सभी के सामने ला सकूँ। अगर लगे कि वाकई मानवता की एक मिसाल पेश करता एक व्यक्ति जो अपने जीवन में सिर्फ इसलिए कमा रहा है कि अपने आसपास के क्षेत्र के बच्चों को कुपोषित होने से बचा सके, महिलाएं जब गर्भवती हों तो समय से उन तक एम्बुलेंस पहुंचा सके, उन्हें समय से अस्पताल पहुंचा सके। मेरे ही जानकारी में सैकड़ों कहानियां शकील रिजवी जी से जुड़ी हुई हैं, जब ये खुद रात में एक समोसा खाकर रात गुजारते हैं और दिन दिन भर बच्चों तक दूध पहुंचाते हैं। तो ऐसी कहानियों से प्रेरित होकर आज मैंने इनकी कहानी दिखाई। अगर आप भी प्रेरित हुए हों इस कहानी से तो इस वीडियो को शेयर कीजिएगा ताकि हर एक शख्स समझ सके कि कौन है शकील रिजवी, और कुछ लोग प्रेरित हो जाएं तो ऐसे और शकील रिजवी हमारे देश में, हमारे समाज में पैदा हो सकें। तो वीडियो को शेयर कर दीजिएगा और bastar talkies को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। धन्यवाद।